इस डरा देने वाली कहानी की शुरुआत एक लड़की से होती है जो गलती से एक हॉन्टेड हाउस में आ गई थी। इस हाउस के अंदर अलग-अलग टाइप के डरावने पुतले मौजूद थे जो लोगों को डराने के लिए रखे गए थे। हालांकि उस लड़की को लग रहा था कि ये सारी चीजें नकली हैं। तभी अचानक उसके सामने अजीब तरीके का आदमी आ जाता है जिसने कि मास्क पहना था। उस मास्क वाले आदमी के हाथ में चाकू होता है। वो तो लगातार लड़की को मारने के लिए आगे बढ़ रहा था, पर वो लड़की तो सोच रही थी कि ये आदमी शायद इसी हॉन्टेड हाउस में काम करता है और आने वाले लोगों का एंटरटेनमेंट करता है। लेकिन थोड़ी देर बाद मास्क मैन ने उस लड़की को पकड़कर उसके पेट में चाकू मार दिया था। ये सारी चीजें पूरी तरीके से रियल होती हैं। मास्क मैन ने तो लड़की को मारने के बाद उसे गले से लटका दिया था और इसी तरीके से उसने अपने हॉन्टेड हाउस में कई सारे लोगों को मारकर लटकाया होता है। अब हमें यहाँ पर हाई स्कूल के कुछ स्टूडेंट्स दिखाए जाते हैं। उनका स्कूल अब खत्म होने वाला था, इसीलिए वो पार्टी करने के लिए एक साथ मिलते हैं। उन्हीं में से नेटेली नाम की एक लड़की होती है जो काफी ज्यादा शर्मीली थी। अब नेटेली की सारी सहेलियां एक जगह पर मिलने के बाद ये डिसाइड करती हैं कि वो आज रात मजे करने के लिए शहर में हो रहे हेल फेस्ट में जाएंगी। दरअसल हेल फेस्ट एक हैलोवीन नाइट होती है जिसके अंदर आने वाले सभी लोग अलग-अलग डरावने कॉस्ट्यूम पहनकर लोगों को डराते थे। पर अब यहाँ नेटली अपने दोस्तों से कह रही थी कि वो नहीं जाना चाहती, क्योंकि नेटली को शुरुआत से ही हैलोवीन नाइट पसंद नहीं होती। लेकिन जब नेटली की फ्रेंड ने उसे ये कहा कि पीटर भी उस पार्टी में आने वाला है, तब जाकर नेटली हेल फेस्ट में जाने के लिए राजी हो जाती है, क्योंकि नेटली कहीं ना कहीं पीटर को काफी ज्यादा पसंद करती थी। और अब नेटली के सारे लोग हेल फेस्ट में इकट्ठा हो जाते हैं। चारों तरफ काफी मजे से पार्टी हो रही थी। वहां पर मौजूद सभी लोग अलग-अलग टाइप के कॉस्ट्यूम पहनकर आए थे जो किसी भूत, राक्षस या फिर किलर के होते हैं। इस हैलोवीन फेस्ट में सभी ट्राई कर रहे थे कि वो दूसरों को कैसे भी डरा दे, क्योंकि यही तो फेस्टिवल का असली मकसद था। लेकिन यहाँ नेटली इसीलिए खुश थी क्योंकि पीटर उसके साथ था। वो सब हेल फेस्ट की शुरुआत में मिलकर काफी मजे करते हैं। लेकिन नेटली और उसके दोस्तों को जरा भी अंदाजा नहीं था कि ये फेस्ट उनका आखिरी फेस्टिवल होने वाला है। अब हमें हेल फेस्ट के अंदर वही खतरनाक मास्क मैन दिखाया जाता है जिसने शुरुआत में एक लड़की का कत्ल किया था। अब वो मास्क मैन हेल फेस्ट में चारों तरफ घूमने लगता है। तभी अचानक मास्क मैन से एक लड़की टकरा गई। वो लड़की तो मास्क मैन को काफी बुरा भला कह रही थी कि वो देखकर क्यों नहीं चल सकता, पर अब उस लड़की के जाने के बाद मास्क मैन को उस पर काफी गुस्सा आता है। इसीलिए अब वो एक चाकू लेकर उस लड़की का लगातार पीछा करने लगा था। वहीं दूसरी तरफ नेटली और उसके सारे साथी एक ज़ॉम्बी हाउस में आ जाते हैं। इस हाउस के अंदर जगह-जगह पर ज़ॉम्बीज और भूत मौजूद थे जो कि अंदर आने वाले लोगों को डराने का काम किया करते थे। हालांकि नेटली के दोस्त इसे काफी एंजॉय कर रहे होते हैं, लेकिन नेटली को कुछ ठीक नहीं लग रहा था। उसके दोस्त तो नेटली पर काफी हंस भी रहे थे कि वो इतनी डरपोक क्यों है।
अब यहाँ नेटेली अपनी दो सहेलियों के साथ एक रूम में मौजूद थी। तभी उस रूम के अंदर वही लड़की भागते हुए आती है जो कि कुछ देर पहले मास्क मैन से टकराई थी। वो लड़की काफी डरे हुए होकर ये कह रही थी कि मास्क मैन मुझे जान से मार देगा। हालांकि नेटली और उसके दोस्तों को लग रहा होता है कि ये सारी चीजें एक्ट का एक पार्ट है और हाउस में मौजूद ये लोग उन्हें डराने की कोशिश कर रहे हैं। वो लड़की तो खुद को बचाने के लिए पर्दे के पीछे जाकर छुप जाती है। थोड़ी देर बाद नेटली और उसके दोनों सहेलियों के सामने मास्क मैन हथियार लेकर आ गया था, जो उनसे पूछता रहता है कि एक लड़की भागते हुए यहाँ पर आई तो कहाँ गई। नेटली और उसके दोस्तों को कंफर्म हो गया था कि ये डराने की कोशिश की जा रही है, इसीलिए वो तीनों मास्क मैन को उस लड़की के बारे में बता देते हैं जो कि पर्दे के पीछे छुपी हुई थी। मास्क मैन तो लड़की को काफी बुरी तरीके से पकड़कर मारने लगा था, लेकिन ये सारी चीजें देखते हुए भी नेटली और उसके सहेलियां कुछ भी नहीं करती, क्योंकि उन्हें तो ये सारी चीजें नकली और मजाक लग रही थी। और अब मास्क मैन ने अपने हथियार की मदद से उस लड़की के पेट में मारकर उसकी जान ले ली थी। अब यहाँ एक मोमेंट के बाद नेटली को कहीं ना कहीं लगने लगा था कि ये रियल है। वो तुरंत ही जाकर अपनी सहेलियों को भी इस बारे में बताती है, लेकिन बाकी सभी लोग उन नेटली को बता रहे थे कि ये सब एक प्रैंक है, बॉडी से निकला हुआ वो खून भी नकली है। लेकिन मास्क मैन ने जिस तरीके से उस लड़की को मारा वो बिल्कुल भी नकली लग ही नहीं रहा था। पर अब अपने दोस्तों के इतना कहने के बाद नेटली इस बात पर भरोसा कर लेती है, लेकिन किसी को जरा भी आइडिया नहीं था कि मास्क मैन ने अपना कत्ल का सीरीज चालू कर दी है। अब यहाँ नेटली के सारे दोस्त प्लान बनाते हैं कि वो मिलकर एक बहुत ही बड़ी राइड पर जाएंगे, लेकिन पीटर उनके साथ जाने के लिए मना कर रहा था। दरअसल पीटर नेटली के लिए एक डॉल खरीदना चाहता था, इसीलिए वो बाकी लोगों को जाने के लिए कहकर अकेले ही निकल पड़ता है। पीटर जब दुकान के पास आकर डॉल मांग रहा था तब उसे पता चला कि डॉल्स काफी ज्यादा महंगे हैं और इतने पैसे तो पीटर के पास थे ही नहीं, इसीलिए वो निराश होकर वहां से जाने लगता है। तभी पीटर ने देखा कि एक आदमी बहुत सारे डॉल्स लेकर घर में से निकल रहा है। अब यहाँ पीटर को लगने लगा था कि शायद से ये डॉल्स का वेयर हाउस है जहाँ से उसे डॉल्स काफी सस्ते में मिल जाएंगे, इसीलिए पीटर बिना कुछ सोचे समझे उस घर के अंदर चला जाता है। अंदर जाके काफी ढूंढने के बाद पीटर को डॉल्स तो मिल गई थी, पर वो जैसे ही एक डॉल को लेकर बाहर निकलने वाला था, मास्क मैन ठीक उसके सामने आ जाता है। मास्क मैन ने तो पीटर से बिना कुछ कहे एक लकड़ी वाले हथौड़े से उसके गले पर वार कर दिया था, जिससे कि पीटर नीचे गिरने के बाद खड़ा ही नहीं हो पा रहा था। और अब मास्क मैन बड़ी बेरहमी से हैमर उठाकर पीटर का पूरा सर ही फोड़ देता है। पीटर की भी बुरी तरीके से मौत हो चुकी थी। अब यहाँ पीटर के मोबाइल पर नेटली का मैसेज आ रहा था जो उसे पूछ रही थी कि वो कहाँ पर है। तब जाकर मास्क मैन पीटर के मोबाइल से ये पता लगाता है कि नटली अभी कहाँ पर मौजूद है। नेटली तो अपने दोस्तों के साथ एक रोलर कोस्टर राइड पर जा रही थी जो कि एक हॉन्टेड हाउस में से होकर जाएगी। नेटली के बाकी दोस्त रोलर कोस्टर में बैठकर आगे बढ़ते ही रहते हैं, तभी अचानक रोलर कोस्टर बीच में ही रुक गई थी। और अब नेटली ने कुछ दूरी पर मास्क मैन को देख लिया था जो उसके पास आते जा रहे थे। नेटली बहुत ही ज्यादा घबरा जाती है, पर देखते ही देखते वहां पर मैन जैसे बहुत सारे लोग आ गए थे, जिससे ये पता चलता है कि ये सारी चीजें थीम का एक पार्ट है जो कि लोगों को सिर्फ डराने के लिए अप्लाई की गई है। नेटली की तो एक टाइम के लिए जान ही निकल गई थी और अब वो सब रोलर कोस्टर से भी निकल आते हैं। अब उन्होंने डिसाइड किया कि वो लोग उस रूम में जाएंगे जहां पर इंसानों के नकली पार्ट काट कर लगाए गए हैं। अंदर जाते ही अलग-अलग टाइप के ज़ॉम्बीज और मॉन्स्टर्स उनके ऊपर हमला करने लगे थे। ये सारी चीजें नकली होती हैं जो कि एक डराने का पार्ट थी। अब यहाँ हम नेटली के दो मेल दोस्तों को देखते हैं जिनके सामने तो अब एक ट्रेन बढ़ती जा रही थी। उनमें से एक मेल फ्रेंड तो डर के मारे वहां से भाग जाता है, पर दूसरा वाला फ्रेंड तो बड़ी बहादुरी दिखा रहा था और किसी से ना डरते हुए वहीं पर रुक जाता है। अब ट्रेन की वजह से वो एक अलग ही कंपार्टमेंट में आ गया था। उस लड़के को समझ ही नहीं आता कि वो आगे कहाँ से बढ़े। तभी अचानक उसके सामने मास्क मैन आ जाता है, जिसने कि उस लड़के को जमीन पर गिराकर अपने हाथ में लिए एक इंजेक्शन से उसके आंख में बुरी तरीके से मार दिया था। और अब देखते ही देखते बड़ी खौफनाक तरीके से वो लड़का मारा जाता है। वहीं दूसरी तरफ नेटली जो कि वॉशरूम में मौजूद थी, उसके दरवाजे को कोई खोलने लगता है। ये और कोई नहीं बल्कि मास्क मैन होता है जो नेटली को मारने की कोशिश कर रहा था। उसने तो नेटली को ऊपर से पकड़ लिया होता है, पर नेटली कैसे भी अपनी जान बचाकर दरवाजा खोल के वॉशरूम से भाग जाती है। नेटली तो अब एक गार्ड और अपनी एक दोस्त को वॉशरूम में लेके आ गई थी मास्क मैन को दिखाने के लिए, पर अफसोस मास्क मैन वहां से पहले ही निकल चुका था। पर तभी नेटली की फ्रेंड जिसका नाम मिया होता है, उसने वहां पर कुछ फोटोग्राफ्स देख लिए थे। ये वही फोटोग्राफ्स थे जो कि नेटली ने अपने दोस्त के साथ निकाले थे और इन फोटोग्राफ्स को मास्क मैन ने चुरा लिया था। जिस बात से मिया को ये कंफर्म हो जाता है कि मास्क मैन उन्हें मारने के लिए पीछा कर रहा है। मिया और नेटली तो तुरंत अपने बाकी दोस्तों के पास आ गए थे उन्हें बताने के लिए कि हमें यहाँ से मास्क मैन से बचकर तुरंत ही निकलना पड़ेगा। लेकिन जैक तो कह रहा था कि हम बाकी दोस्तों को लिए बिना कैसे जा सकते हैं। और तो और जैक की एक फीमेल फ्रेंड अभी-अभी एक शो में पार्टिसिपेट करने गई है। नेटली और बाकी सब स्टेज के पास अपनी फ्रेंड का वो शो देखने चले आते हैं, जिसके अंदर सारे लोग कॉस्ट्यूम पहनकर बाहर आ रहे थे। और अब नेटली की फ्रेंड भी दिखाई जाती है जिसे कि एक धारदार चाकू के नीचे रखा जाने वाला था, जिसका मतलब ये होता है कि वो सब नेटली के ऊपर वो धारदार चाकू गिराएंगे और अपना शो दिखाएंगे। पर अब नेटली को कुछ गड़बड़ लग रही होती है। वो कॉस्ट्यूम पहने हुए मास्क मैन को पीछे खड़ा हुआ देखकर समझ जाती है कि वो सब रियलिटी में उसकी फ्रेंड की जान लेने वाले हैं, इसीलिए वो काफी घबरा कर इस पूरे शो को रोकना चाहती थी। लेकिन नेटली को गार्ड्स अंदर जाने ही नहीं देते और अब वो धारदार तलवार नीचे गिराई जाती है जिसने नेटली की फ्रेंड का गला ही काट दिया था। पर थोड़ी देर बाद सभी को ये पता चला कि ये सब तो एक प्रैंक था। नेटली की फ्रेंड तो पूरी तरीके से सुरक्षित होती है, लेकिन अब मास्क मैन रियलिटी में नेटली की फ्रेंड की जान लेने वाला था। वो तो नेटली को वहीं पर फंसा कर एक बार फिर से तलवार ऊपर से नीचे गिराता है। नेटली की फ्रेंड इस बात से काफी घबरा गई थी क्योंकि अब उसे भी पता था कि ये सब रियल में हो रहा है। नेटली की फ्रेंड कैसे भी करके अपने आप को छुड़ा लेती है और वहां से भागने लग जाती है। वो तो काफी घबराई हुई मास्क मैन से दूर जाते जा रही थी।
पर मास्क मैन लगातार पीछा करते हुए नेटली की फ्रेंड के पास पहुंचकर उसे चाकू से पेट में मारने लग जाता है। ये सारी चीजें देखकर जब नेटली के फ्रेंड उसके पास गए तब मास्क मैन ने जैक की भी छाती पर वार कर दिया था, जिससे कि जैक की भी जान चली जाती है। सारे लोग ये सारी चीजें देखकर यहाँ से वहाँ भागने लगे थे। नेटली और मिया भी मास्क मैन को इस तरीके से उनके दोस्त को मारते हुए देखकर भागने लग गए थे और अब मास्क मैन बचे हुए उन दोनों को भी मारने के लिए उनका पीछा करता ही रहता है। नेटली और मिया भागते भागते एक ऐसी जगह पर पहुंच गए थे जहां पर चारों तरफ लेजर लाइट्स लगी होती हैं। उन दोनों ने जैसे ही लेजर लाइट को क्रॉस किया वहां पर सायरन बजने लग जाते हैं, यानी कि मास्क मैन ने इस जगह को इस तरीके से डिजाइन किया था कि वो किसी के भी लोकेशन का पता लगा सके। ला मास्क मैन तो लगातार एक बहुत ही बड़े कुल्हाड़ी के साथ उनके पास बढ़ता रहता है, लेकिन नेटली और मिया अपने हाथ में एक एक हथियार लेकर उस जगह पर पहुंच गए थे जहां पर काफी अंधेरा था और काफी सारे लोग मास्क पहनकर खड़े हुए थे। जब मास्क मैन वहां पर आया तब वो पता नहीं कर पा रहा था कि नेटली और मिया कहां पर गईं। और अब नेटली एक अच्छा मौका देखकर मास्क मैन के ऊपर लकड़ी से वार करने लग गई थी। वो मास्क मैन को काफी ज्यादा मारती है और अब मास्क मैन काफी घायल होने की वजह से उन दोनों को मौका मिल गया था वहां से भागने का, लेकिन मास्क मैन इतनी जल्दी हार नहीं मानने वाला था। यहाँ मिया पूरी तरीके से डर चुकी थी, इसीलिए नेटली मिया को समझाती है कि तुम एक सेफ जगह पर जाकर छुप जाओ जहाँ पर मास्क मैन तुम्हें ढूंढ ना सके और चाहे कुछ भी हो जाए मैं तुम्हें सुरक्षित रखूंगी। ये कहकर नेटली वहां से कहीं दूर चली जाती है। पर अब हमें पता चला कि मास्क मैन को मिया की लोकेशन के बारे में पता चल चुका है, इसीलिए वो अपना एक हथियार लेकर मिया को मारने के लिए उसकी तरफ बढ़ने लगा था। मिया के पैर में चोट लगने की वजह से वो तो चल भी नहीं पा रही थी और अब मास्क मैन धीरे धीरे एक कुल्हाड़ी लेकर उसकी तरफ बढ़ता रहता है। लेकिन जैसे ही मास्क मैन ने एक लेजर लाइट को क्रॉस किया तभी साइड की तरफ एक दरवाजा ओपन हो जाता है, जिसके अंदर से और कोई नहीं बल्कि नेटली बाहर निकलती है और एक चाकू की मदद से मास्क मैन के सीने में वार कर देती है। मास्क मैन पूरी तरीके से अनकॉन्शियस होकर नीचे गिर गया था, जिससे कि नेटली और मिया सही सलामत उस जगह से बाहर निकल गए थे। अब कई घंटों बाद जब पुलिस वाले इस जगह पर अपनी छानबीन करने आते हैं तब उन्हें उस जगह पर मास्क मैन की डेड बॉडी मिली ही नहीं थी। उन्हें तो सिर्फ वहां पर थोड़े से खून दिखाई देते हैं जो मास्क मैन के थे, जिसका साफ-साफ मतलब ये था कि मास्क मैन अभी भी जिंदा है और वो वहां से भाग चुका है। अब हमें दूसरी तरफ मास्क मैन अपने घर पर दिखाया जाता है जिसकी एक बेटी थी। वो तो अपनी बेटी के सामने बहुत ही दरिया दिल और एक अच्छा इंसान दिखाता था, पर रियलिटी तो ये थी कि वो मास्क मैन एक साइको था जो अपनी इंटरनल खुशी के लिए लोगों को मारा करता था। पर क्या मास्क मैन बचे हुए नेटली और मिया को मारने जाएगा, ये तो अभी एक राज ही है। इसी तरीके से हमारी ये डरा देने वाली कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में बताना भूलना मत। और अगर आपको मेरा explanation एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।